सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर SBI को फिर से फटकार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर पूछा है कि बॉन्ड नंबरों का खुलासा क्यों नहीं किया है। आपको बताएँ कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद SBI ने यह पूरी रिपोर्ट साझा की, अपने वेबसाइट पर जारी की। इलेक्टोरल बॉन्ड में चुनावी चंदा किस किस ने दिया, इस पर पूरी जानकारी सामने आई। पर एक बार फिर से SBI को सुप्रीम आदेश मिला है। जानकारी के लिए हमारे साथ दिल्ली से संवाददाता अरविंद सिंह है। अरविंद, एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट नाराज है और SBI को निर्देश दिए हैं, क्या है पूरा मामला?
देखिए, आज जो सुप्रीम कोर्ट का रुख रहा है स्वाति, वो अपने आप में बहुत अहम है, क्योंकि अगर बॉन्ड नंबर का खुलासा नहीं होगा तो तब तक वोटर को इस बात के, वोटर इस बात को सुनिश्चित नहीं कर पाएगा कि आखिर किस शख्स या किस कंपनी ने किस राजनीतिक पार्टी को कितना चंदा दिया है। अभी जो SBI की तरफ से जानकारी इलेक्शन कमीशन को दी गई है, इलेक्शन कमीशन ने जो जानकारी अपनी वेबसाइट पर डाली है, उसमें इस बात की तो जानकारी है कि किस शख्स ने या किस कंपनी ने कितने का बॉन्ड खरीदा, कब खरीदा। एक दूसरा सेट जो जानकारी का है उसमें इस बात की जानकारी है कि आखिर किस राजनीतिक पार्टी ने कितनी अमाउंट का बॉन्ड भुनाया है। लेकिन दोनों जानकारियों के बीच कोई मिलान नहीं है, और ये मिलान इसलिए नहीं है क्योंकि बॉन्ड नंबर का उल्लेख SBI की तरफ से जो जानकारी दी गई थी उसमें नहीं दिया गया है इलेक्शन कमीशन को। और यही वजह है कि बॉन्ड नंबर न होने के चलते एक आम वोटर इस बात की तस्दीक ही नहीं कर सकता कि आखिर किसी राजनीतिक पार्टी को जो चंदा मिला है वो किस शख्स या किस कॉर्पोरेट कंपनी से मिला है। और ऐसे में आज सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सवाल उठाया है और सुप्रीम कोर्ट ने SBI को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। अभी जो जानकारी है, जैसा मैं जिक्र कर रहा हूं इलेक्शन कमीशन की साइट पर, वो एक अधूरी जानकारी है और ये जानकारी अगर देखी जाए तो ये सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश की मूल भावना के खिलाफ है जो कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्ट्रोल बॉन्ड स्कीम को रद्द करते हुए दिया था। सुप्रीम कोर्ट का तब यह मानना था कि एक वोटर को यह जानने का हक है कि किस राजनीतिक पार्टी को किससे चंदा मिला है, क्योंकि तभी वो इस बात की पुष्टि कर सकता है कि सरकार जो नीतियां ला रही है, सरकार जो नियम बना रही है, कहीं उसके पीछे किसी कॉर्पोरेट कंपनी से मिलने वाला चंदा तो नहीं है। और ऐसे में जो अभी जानकारी उपलब्ध है उसमें वो बॉन्ड ही नहीं है। मसलन अभी जो जानकारी अगर उसे एक उदाहरण से समझा जाए तो अभी इलेक्शन कमीशन की साइट से आपको ये पता चल सकता है कि कोई ए नाम का शख्स है जो एक हजार का बॉन्ड खरीद रहा है। जानकारी का जो दूसरा सेट है उससे आपको पता चल सकता है कि कोई बी नाम की राजनीतिक पार्टी है जो एक हजार का बॉन्ड कैश करा रही है। लेकिन इससे यह लिंक स्टेब्लिश नहीं होता है कि जो बी को पैसा मिला है वो वाकई ए से मिला हो, क्योंकि हो सकता है कि कोई सी नाम का कोई शख्स हो या कॉर्पोरेट कंपनी हो जिसने एक हजार का बॉन्ड दिया हो। तो ऐसे में बी को जो पैसा मिला है वो ए या सी में से किसका मिला है, इसके लिए जरूरी है कि बॉन्ड नंबर की जानकारी हो। और यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सवाल उठाया है और SBI से जवाब मांगा है कि आपने जो जानकारी दी उसमें बॉन्ड नंबर का उल्लेख क्यों नहीं है।
बिल्कुल, तो जल्द से जल्द सोमवार तक इस पर जवाब देने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने SBI को कहा है। बॉन्ड नंबर, किसने कितना चंदा किसको दिया, इसकी पूरी जानकारी SBI दे। अरविंद, इस जानकारी के लिए धन्यवाद करेंगे आपका।